A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी Library Science से B L I S, C L I S, M L I S कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट यकीन माने आप हमारे चैनल को एक बार प्लेलिस्ट ज़रूर विजिट करें, Library Science में चाहे आप कुछ भी कर रहे हों। बाकी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें ताकि सभी स्टूडेंट तक lecture का जो नोटिफिकेशन है वो पहुंच सके। तो जैसे कि आप लोगों का एग्ज़ाम जो है BLIS का या फिर एम एल आई एस का या सी एल आई एस का जो है या Library Science की कोई भी एग्ज़ाम जो है थर्ड ऑफ अगस्त से स्टार्ट होने वाला है। तो उसी क्रम में ये जो हमारा lecture सीरीज जो चल रहा है जिसमें आप लोगों को टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो आपको कवर करवा रहे हैं, लॉन्ग और शॉर्ट दोनों। तो उसी सीरीज़ में ये BLI 224 most important question जो कि सिक्स अगस्त को आपको होने वाला है, इसमें शॉर्ट क्वेश्चन हम आज में कराने वाला है। इससे पहले लॉन्ग क्वेश्चन हमने करा दिया है, अगर आपने वो वाला lecture नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का lecture. तो इसमें जो है लिस्ट ऑफ शॉर्ट क्वेश्चन है जिसमें आपको 250 वर्ड्स में कवर करने होते हैं। तो ये देखिए, what is X M L, what is X M L ऐसे करके क्वेश्चन आएगा, या discuss the role of X M L in organising web. ये दो दो क्वेश्चन है, वो दोनों एक ही में हमने डाल दिया है। तो या तो आएगा question what is X M L या फिर आएगा discuss the role of X M L in organising web. तो एक तरह से इस तरीके से क्वेश्चन आएगा। फिर सेकंड क्वेश्चन है explain the architecture of a large scale internet search engine. Internet search engine का लार्ज स्केल जो आर्किटेक्चर है वो बताना है। What is O D M S, O D M S क्या होता है ये आ सकता है, या फिर आपको यहाँ से पूछ सकता है कि how does it is different from P D M, P D B M S, ये इससे डिफरेंट कैसे है। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है एग्जाम में। क्वेश्चन फोर है that is meta search engine क्या है, what is meta search engine. Fifth question है मल्टीमीडिया मैसेजिंग क्या होता है। देखिए ये सारा जो है BLI 224 जो है वो कंप्यूटर बेस मतलब पूरा सब्जेक्ट है, तो आपको ये सारे कंप्यूटर से रिलेटेड टर्म है। आपको अगर आपको कंप्यूटर आता होगा या फिर आपने 224 को ब्रीफली पढ़ रखा होगा तो आपको समझ में आ रहे होंगे सारी चीज़ें। तो देखिए meta search engine, meta meta data तो आपने पढ़ रखा हो, इसी तरीके से मेटा सर्च इंजन भी इसी तरीके से बहुत सारा जब आपको इन्फॉर्मेशन एक साथ सर्च करना होता है तो मेटा सर्च इंजन से आप करते हैं। फिर मल्टीमीडिया मैसेजिंग, फिर POP I M P L that is email account, क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हर बार क्वेश्चन मतलब आता है, आपका एग्जाम में देखने को मिलेगा। फिर उसके बाद हो गया यहाँ पे बस टोपोलॉजी। टोपोलॉजी के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बहुत सारी वीडियो बना के कवर करा दिया है, जिसमें star topology, mesh topology, ring topology, bus topology, तो कोई भी टोपोलॉजी हो उनमें से क्वेश्चन एक बार एक ना एक आपको देखने को मिलेगा ही। साथ में जैसे लैन वैन मैन, जैसे local area network, wide area network, multi metropolitan area network, उससे भी शॉर्ट नोट आ सकता है। सर्किट स्विचिंग, इससे इस पर क्वेश्चन आ सकता है। एक्स एम एल, इस पर क्वेश्चन आ, मतलब इन सब पे आ सकता है, क्या आते हैं, इनमें से कौन आएगा यही आपको मतलब उसमें देखना है कि कौन कौन से क्वेश्चन आ, कौन कौन से टॉपिक आ रहे हैं। हाँ, इतना तो हम बता रहे हैं कि इनमें से आपको जितना मतलब थर्टी नंबर आपको यहाँ से जो मिलना होता है, सॉरी थर्टी नंबर बोल रहे हैं, जो मतलब जो आपका लॉन्ग क्वेश्चन में से जो बच के जो मार्क्स होता है उसका जो मतलब जितने नंबर आपका होगा वो पूरा यहाँ से आपको मतलब ये टॉपिक में से आपका कवर हो जाएगा। तो इसके लिए टेंशन ना ले, शॉर्ट शॉर्ट वाला भी आपको यहाँ से ही पूरा कवर होने वाला है। फिर उसके बाद है वेब ब्रिजेस, तो ये है। फिर इंटरनेट प्रोटोकॉल, इंटरनेट प्रोटोकॉल क्या होता है, इस तरीके क्वेश्चन आएगा आपको एग्जाम में। File system of Ubuntu OS, file system of Ubuntu OS भी बार बार पूछा गया है। या फिर I P V six addressing system, very important, star mark लगाएं इस पर। Feature of Impress program in Libre Office, Libre Office पे एक तो लॉन्ग क्वेश्चन बन के आएगा, एक शॉर्ट क्वेश्चन बन के आएगा। वैसे ही टोपोलॉजी पे एक लॉन्ग क्वेश्चन एंड एक शॉर्ट क्वेश्चन। फिर उसके बाद क्लस्टरिंग एल्गोरिदम, क्लस्टरिंग एल्गोरिदम क्या होता है, इंफॉर्मेशन मैशअप क्या होता है, वेरी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैशअप हमेशा ही आता है। फिर है राउटिंग एल्गोरिदम, राउटिंग एल्गोरिदम क्या होता है, ये क्लस्टरिंग एंड राउटिंग इन दोनों में से एक तो हमेशा ही आता है। मोस्ट मतलब ज़्यादा से चांसेस चांसेस है routing algorithm and information mashup, इन दोनों को आप एग्जाम में देखने को ज़रूर मिलेगा। फिर उसके बाद है V O I P based internet telephone, voice over voice over internet जो फ़ोन है उसको यहाँ पे बोल रहा है कि जो हम मतलब जैसे वीडियो कॉल करते हैं, ऑडियो कॉल करते हैं नेट के द्वारा, उस उसके बाद उस पे जो टेलीफोन होता है उसके बारे में एक्सप्लेन करना है, मतलब शॉर्ट नोट लिखना है। फिर है architecture of digital computer, digital computer का जो आर्किटेक्चर है उस पर शॉर्ट नोट लिखना है आपको। बारकोड रीडर, बारकोड रीडर आपने देखा हो Library में, तो हालांकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जब बुक इशू एंड रिटर्न करवा रहे होते हैं तो बारकोड सा एक बन के आता है, उसको एक बारकोड रीडर होता है जिससे हम स्कैन करते हैं, जिससे बुक इशू हो जाता है, और जब रिटर्न करना होता है फिर से वो स्कैन करते हैं, सारा इन्फॉर्मेशन जो है उसमें दिखा देता है, वहाँ पे रिटर्न का ऑप्शन आता है। फिर उसके बाद है feature of web 2.0 application, two point web web 2.0, web two point one point zero, इनसे क्वेश्चन एक ज़रूर short question, short note and long long question इनमें भी देखने को मिलेगा।
फिर है application of multimedia, very important, bridges, इससे भी क्वेश्चन आते हैं। वेब सर्चिंग टूल से भी क्वेश्चन आता है। R F I D technology, R F I D technology से क्वेश्चन आएगा, आपको देखने को मिलेगा। Digital signature very important, storage device ये भी आता है। फिर आ गया वेब सिक्योरिटी, ये भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा एग्जाम में। तो ये सारे क्वेश्चन जो थे ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम परस्पेक्टिव से। उसके अलावा मार्कअप लैंग्वेज, ये भी क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। जितने भी मैंने बताया थर्टी, इन थर्टी में से थर्टी अगर आपने कवर कर लिया अच्छे से तो आपका जो फुल नंबर है वो कोई भी नहीं रोक सकता। हाँ, ये है कि आप किस तरीके से क्वेश्चन लिखते हैं। अब यहाँ पे जैसे शॉर्ट नोट है तो यहाँ पे लिखना कैसे है मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लीजिए मार्कअप लैंग्वेज आ गया, तो क्योंकि ये शॉर्ट नोट है और ऊपर से इंटरनेट मतलब कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चन है, तो, तो ना तो यहाँ पे आप इंट्रोडक्शन डाल पाएंगे, ना आप मतलब कंक्लूजन कंक्लूजन डाल पाएंगे। तो स्टार्ट स्टार्ट ही आपको मार्कअप लैंग्वेज से कर देना है, इसके बारे में अच्छे से एक्सप्लेन कर देना है, एग्जाम्पल कोट कर देना है, इसके एग्जाम्पल क्या होते हैं, और भी मतलब जो लेटेस्ट मतलब टेक्नोलॉजी होती है उससे रिलेट अगर कर दें तो बहुत अच्छी बात है। कहीं पे फ्लो चार्ट बन रहा है तो वो दिखा दे, एग्जाम्पल ज़रूर कोट करें। तो इससे क्या होगा, आपका जो आंसर है वो थोड़ा बड़ा हो जाएगा और प्रेजेंटेबल वे में दिखेगा। और पैराग्राफ में लिखें, अगर कहीं पे बुलेट बना के लिख सकते हैं तो पॉसिबल वहाँ पे भी बुलेट बना के लिखें, जिससे आंसर को चेक करने में एग्जामिनर को ईजी होती है। तो ये था पूरा आज का लेक्चर जो B L I two two four का शॉर्ट क्वेश्चन था, और इसी के साथ हमारा B L I one, two two one, two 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 and two two three and two two four भी कंप्लीट होता है। तो आशा करते हैं आपको आज का लेक्चर जो है वो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। कोई भी डाउट हो लेक्चर के रिगार्डिंग, कोई किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आया हो या फिर अपनी तरफ से कोई पॉइंट आप ऐड करना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में किसी अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।